Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है Study Glows पर और मैं हूं आपका दोस्त दीपक। बहुत ही बेहतरीन 23 जून की करंट अफेयर लेकर मैं आप लोगों के सामने उपस्थित हूं और एक कोट आप लोगों को सामने दिख रहा है, जो हम दूसरों को देंगे वही लौट कर आएगा, चाहे वो इज्जत हो, सम्मान हो या फिर धोखा। यहां पर मेनली हम लोग फोकस करेंगे इज्जत पर, इमेज पर और सम्मान पर। एक छोटी सी स्टोरी मैं आप लोगों को बताता हूं। जब मैं अपनी ऑफलाइन क्लासेस को लेता हूं तो उस समय जब मैं अपनी गाड़ी को पार्क करता हूं तो वहां पर जितने भी गार्ड्स रहते हैं उनसे मैं हमेशा हाय हेलो करना, उनके परिवार की हालचाल पूछना, तो ये सब जो है वो एक कम्युनिकेशन उनसे चलता है। तो जब भी मैं जैसे ही गाड़ी से उतरता हूं तो वो लोग मेरे से कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, मतलब कि उनको ये रहता है कि सर अब जो है वो हमसे बात करने के लिए आएंगे, और मैं हमेशा उनसे बात करता हूं। एक रोज क्या हुआ कि मैं लिफ्ट में फंस गया था, तो लिफ्ट जो थी वो खराब हो गई और उस समय मैंने गार्ड को फोन किया और गार्ड ने उस समय उस लिफ्ट का पावर ऑन किया, मतलब वो किसी से भी ऑन नहीं हो रही थी। अब ये जो घटना है ये है सुबह 5:15 बजे की, 5:15 पर, सर्दियां थी, कोई भी उस समय वहां पर अवेलेबल नहीं रहता है और उस गार्ड ने मेरी काफी हेल्प की। जहां पर अदर के फोन जो थे वो स्विच ऑफ आ रहे थे, कोई फोन नहीं उठा रहा था। उस समय वो गार्ड जो था वो सर्दी के अंदर मेरी हेल्प करने के लिए आता है। वो चाहता तो वो भी फोन ना उठाता, लेकिन जब उसने देखा कि सर जो है वो लिफ्ट में फंस गए हैं तो वो आया और उसने कहा कि सर मैं आपके लिए आया हूं, यदि और कोई होता तो मैं बिल्कुल भी नहीं आता। और जब भी मैं लेक्चर्स लेके बाहर निकलता तो मेरी गाड़ी हमेशा साफ मिलती। अब कभी मैंने उस गार्ड को ये कहा नहीं था कि मेरी गाड़ी जो है वो आप साफ करिए, लेकिन मैंने उनको कई बार मना भी किया कि आप ऐसा मत किया करो। लेकिन फिर उन्होंने कहा कि मैं केवल सम्मान के लिए करता हूं सर, क्योंकि आज तक एकमात्र आप ही वही व्यक्ति हैं जिन्होंने इतने प्यार से और सम्मान दिया है हम लोगों को। अदर जो है वो तो हम लोगों से बात भी नहीं करते हैं। तो चलिए, आप जो है जब दूसरों को सम्मान देंगे तो वो सम्मान आप लोगों तक वापस लौट कर आता है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं 23 जून के बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर को, और सबसे पहले इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज को कवर कर लेते हैं। देखिए, मैं जिन क्वेश्चंस को कराता हूं वो क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन जब आप लोग UPSC और पीसीएस के अंदर उन क्वेश्चंस को पाओगे तब आप लोगों को लगेगा कि हाँ, सर ने जो क्वेश्चंस कराए हैं, एमसीक्यूज जो कराए हैं, वो काफी हेल्पफुल हमारे लिए साबित हो रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज को कवर कर लेते हैं। कोरोना से जंग में मददगार हो सकता है गट बैक्टीरिया। यहां पे आप लोग पहली बार नाम सुन रहे होंगे कि ये गट बैक्टीरिया क्या है। बेसिकली गट का मीन्स होता है कि आपका जो पेट होता है। साइंटिस्ट जो हैं साउथ कोरिया के, उन्होंने अपने रिसर्च के अंदर ये पाया है कि हमारे पेट के अंदर एक बैक्टीरिया पाया जाता है जिसका नाम है बिफिडो बैक्टीरिया, ठीक है, जिसका नाम है बिफिडो बिफिडो बैक्टीरिया जो है ये पाया जाता है और ये बैक्टीरिया जो है यदि इसको थोड़ा सा और एक्टिव किया जाए तो ये कहीं ना कहीं कोरोना का जो वायरस है उससे लड़ने में मदद करता है। नाइट्रोजन की वृद्धि से तितलियों पर खतरा। बेसिकली नाइट्रोजन जो रिलीज होता है वो इंडस्ट्रीज से रिलीज होता है, यहां तक कि ह्यूमन जो डेवलपमेंट कर रहा है वहां से भी अब जो है ये नाइट्रोजन काफी तादाद में अब निकलना शुरू हो गया है। लेकिन ये तितलियों पर खतरा कैसे बन चुका है, यहां पर देखिए कि आप लोग इस इमेज के अंदर देख सकते हैं। बेसिकली इमेज जो है वो एक इन्फेक्टेड तितली की ही ली गई है, जहां पर इसके पंख जो हैं वो खराब होते दिख रहे हैं। तो सीधे तौर पर ये केवल तितली की बात नहीं है, यहां पर कई जीव जो हैं वो इस नाइट्रोजन से खतरे पर हैं। द्विपक्षीय सहयोग पर भारत और श्रीलंका के विदेश मंत्रियों ने की बातचीत। भारत के तो विदेश मंत्री आपको पता है एस जयशंकर हैं, जबकि श्रीलंका के विदेश मंत्री हैं कौन? दिनेश गुणवर्धन। तो दोनों के बीच में अभी समझौता हुआ है कि जो भी रीजनल जो ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे बिम्स्टेक की हम लोग बात करें तो ये ऑर्गेनाइजेशन कितने अच्छे ढंग से काम कर रही हैं, क्या ये सफल हैं या नहीं हैं, तो इन पर भारत और श्रीलंका ने बातचीत की है। भारत पांचवा सबसे बड़ा एफडीआई बाजार, पूरे विश्व के अंदर कई विकसित देश जो हैं वो एफडीआई के अंदर पिछड़ गए हैं। यदि पूरे विश्व की हम लोग बात करें तो 35% एफडीआई गिर चुकी है। लेकिन विकासशील जो देश हैं, मतलब डेवलपिंग जो कंट्रीज है, भारत जैसे देश, उनके अंदर एफडीआई की मात्रा कोविड-19 के चलते हुए 2020 के अंदर बढ़ी है। म्यांमार से 10,000 लोगों ने भारत और थाईलैंड की ओर किया पलायन। देखिए, भारत जो है वो एक शांतिप्रिय देश है और मानवाधिकारों के लिए हमेशा ये काम करता है। और म्यांमार से जो भी शरणार्थी भारत के अंदर आ रहे हैं, भारत ने उनको मना नहीं किया है, लेकिन उनके लिए शेल्टर होम जो हैं वो निर्मित किए जा रहे हैं। तो भारत और थाईलैंड की ओर जो है वो म्यांमार के लोग अब जाना शुरू हो चुके हैं। कोरोना संक्रमण की चपेट में चीन का एक और शहर वुहान लैब से ये वायरस निकला था, ये बात तो साबित हो चुकी है, चीन भी इस बात से इनकार नहीं कर सकता। लेकिन अब दूसरा शहर जो है जिसका नाम है गुआंगडोंग, गुआंगडोंग जो है वहां पर भी कोरोना जो है वापस से अब फैलने लग गया है। कई लोग जो हैं वो कोविड के म्यूटेंट वायरस से संक्रमित होने लग गए हैं। टीकाकरण महाअभियान के पहले दिन बना रिकॉर्ड। पहले दिन मतलब 21 जून को महाअभियान चौथा चरण जो है वो शुरू हुआ है, जिसमें 18 वर्ष से अधिक व्यक्तियों को निःशुल्क वैक्सीन लगाई जा रही है। इसके तहत एक दिन के अंदर कुल 83 लाख जो है वो वैक्सीनेट किया गया और इसमें सबसे पहले स्थान पर कौन आया है? एमपी आया है, जिसने लगभग 15 लाख वैक्सीन जो है वो एक दिन के अंदर लोगों को लगाई है।
नारद स्टिंग मामले में ममता बनर्जी पहुंची सुप्रीम कोर्ट। हाई कोर्ट तो ये पहले ही पहुंच चुकी हैं, वहां पर सुनवाई नहीं हुई है, अब जो है वो सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुकी हैं। इनके 4 जो एमएलए हैं उनकी टेप रिकॉर्डिंग जो है वो सामने आने के बाद अब जो है ये सीबीआई के दायरे में आ चुके हैं। टाटा की देसी तकनीक से एयरटेल लॉन्च करेगी 5G। देखिए टाटा कंपनी और इसके साथ में एयरटेल जो है वो दोनों अब मिलकर टक्कर देंगी किसको? जियो को। तो जियो को टक्कर देने के लिए दोनों कंपनियां एक हो गई हैं। टाटा का इंफ्रास्ट्रक्चर यूज किया जाएगा और एयरटेल का स्पेक्ट्रम यूज किया जाएगा। दोनों मिलकर अब जियो को टक्कर देंगी। 5G network को लागू करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा था? वो था साउथ कोरिया, जिसकी कैपिटल है सियोल। विश्वास लायक नहीं दिखा ममता सरकार का एक्शन, हाईकोर्ट ने रिसेंटली ये कहा है। तो कोलकाता हाईकोर्ट जो है उन्होंने ये कहा है कि ममता बनर्जी जो हैं वो कोई भी एक्शन नहीं ले रही हैं। इसके साथ में जो भी चुनाव के दौरान हिंसककारी घटना हुई है उस पर उनका कोई भी जवाब नहीं है, तो जल्द जो है वो अपना जवाब दायर करें और कोई एक्शन जो है वो दिखाएं। आप लोगों के लिए ऐप जो है वो बहुत ही बेहतरीन उपलब्ध है। NCERT की कोर्सेज अवेलेबल हैं, बैंकिंग और इसके साथ में ही आप लोगों के लिए पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के भी कोर्स जो है वो अवेलेबल हैं। तो आप लोग जाइए ऐप पर, किसका इंतजार कर रहे हैं, तो ऐप को डाउनलोड कीजिए। कोर्सेज काफी कम रेट के अंदर आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं। आपके जो भी क्वेश्चन हैं वो मुझे आप लोग बेझिझक मेरे इंस्टा पर पूछ सकते हैं, फॉलो कीजिए मुझे वहां पर। और इसके साथ में लेक्चर की pdf जो है वो अवेलेबल रहेगी टेलीग्राम चैनल के ऊपर। डेली जो भी आपको क्वेश्चंस करवाए जाते हैं उनके जो एमसीक्यूज, मतलब हम लोग कहें कि क्विज जो है वो आप लोगों के लिए अवेलेबल रहेगी। तो इसके साथ में आप लोग क्या करें कि ये क्वेश्चन जो मैं करवाता हूं वो आप देखें और बाद में आप इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें कि आप लोगों को क्या वो क्वेश्चन का आंसर याद है, तो आप इस क्विज को जरूर अटेम्प्ट किया करो। कल के जो 22 जून के current affairs थे उनको एक बार हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। कोरोना के संक्रमण के पश्चात बच्चों में कौन सी बीमारी देखी जा रही है, तो वो है MISC। Lakshadweep प्रशासन ने केरल की जगह किस हाईकोर्ट को न्याय अधिकार क्षेत्र दिए जाने की बात कही है, तो वो है कर्नाटक। रंजना प्रकाश देसाई ने जो रिकमेंडेशन दी है वो 114 सीट्स के लिए दी है जम्मू कश्मीर में। ओलंपिक में भाग लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर एथलीट कौन है, वो है लॉरेल हबर्ट जो है वो बनी है। 21 जून योग दिवस के दिन कौन सा मोबाइल ऐप, तो वो था M Yoga. Sustainable development report 2021 के अनुसार भारत का विश्व में कौन सा स्थान है, तो वो है 120। ग्रीन हाइड्रोजन पर ब्रिक्स देशों की 2 दिवसीय जो सम्मेलन है इसकी मेजबानी कौन कर रहा है, भारत कर रहा है। किस राज्य ने मीठे पानी के कछुओं को संरक्षित रखने के लिए विजन डॉक्यूमेंट 2030 जारी किया है, तो वो है असम। हाल ही में चुनाव आयोग के द्वारा कौन सा एटलस जारी किया है, जनरल इलेक्शन 2019। हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा पुलिस में ट्रांसजेंडरों की भर्ती को मंजूरी दी गई है, तो वो कौन सा है, वो है उड़ीसा। विश्व की पहली योजना कौन सी है जिसमें चिकित्सा उपकरणों को गुणवत्ता यानी कि उनकी क्वालिटी है सेफ्टी है, एफिकेसी है, इसके लिए ICMED scheme जो है वो लॉन्च की गई है। किस राज्य ने ऑनलाइन लर्निंग पोर्टल की पाठशाला और जो असेसमेंट है इसके लिए लॉन्च किया है, तो वो कौन सी है? वो है उड़ीसा सरकार। दुनिया का सबसे महंगा मियाजाकी मैंगो जिसकी कीमत 2,70,000 रुपए किलो है, इस आम का संबंध किस राज्य से है? तो वो है Madhya Pradesh. Sports wear brand Puma के नए ब्रांड एम्बेसडर जो है वो युवराज सिंह को बनाया गया है। इसके साथ में ही who has been appointed जो काउंसलर हैं WTO के अंदर वो कौन अपॉइंट किए गए हैं? वो है आशीष चंदोकर जो हैं, इनको अपॉइंट किया गया है। ये कल का हमारा Study Glows क्वेश्चन था। जंगी थोपन पोवारी जल विद्युत परियोजना जो है हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट, ये सतलुज नदी के ऊपर निर्मित है। चलिए आज है 23 जून और बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर को हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, याद रखना कि मेरे क्वेश्चन थोड़े से डिफरेंट है, बिलीव कीजिएगा UPSC और PCS के अंदर आपको काफी हेल्प करने वाले हैं। इसके साथ में ही वन डे एग्जाम में भी आपको काफी हेल्प करेंगे। परफॉर्मिंग ग्रेडिंग इंडेक्स 2020 में किस राज्य ने पहला स्थान जो है वो हासिल किया है? तो पंजाब जो है इसने स्कोर किया है 929, कितने में से? 1000 में से, और फर्स्ट पोजीशन जो है वो पंजाब ने हासिल की है। सेकंड पर है चंडीगढ़, थर्ड पे कौन है? तमिलनाडु, और केरल जो है वो फोर्थ पोजीशन पर आया है। देखिए ये है क्या परफॉर्मिंग ग्रेडिंग इंडेक्स। जो बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं तो स्कूल में उनके पढ़ने के लिए क्या फैसिलिटीज प्रोवाइड हैं, जब उनको सिखाया जाता है तो उसके सिखाने के बाद में उनका रिजल्ट जो है वो क्या रहता है। इसके साथ में ही जो भी वहां का एडमिनिस्ट्रेशन है उसके अंदर इनको जो है टोटल 70 पैमाने हैं, मतलब स्केल जो है वो टोटल 70s हैं, वहां पर इनको रेटिंग दी जाती है, स्कोर दिया जाता है, और 1000 के ऊपर पंजाब ने 929 जो है वो हासिल किया है। ठीक है, तो चार तो आपको याद है। यदि हम लोग बात करें कि सबसे लास्ट में कौन रहा है तो वो रहा है लद्दाख। ठीक है, लद्दाख जो है वो सबसे इसके अंदर लास्ट में रहा है। देखिए इसमें जो है वो राज्यों को ग्रेडिंग भी दी जाती है और स्कूल के साथ साथ में जो जितने भी टीचर्स हैं उनका भी परफॉर्मेंस देखा जाता है। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पे इस आर्टिकल को जरूर से पढ़िएगा। तो ये जो PGI है मतलब परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स जो है वो वर्क कैसे करता है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। It assesses states performance in schools. तो स्कूल जो है वहां पर परफॉर्मेंस है और इसके साथ में टीचर्स की परफॉर्मेंस जो है वो देखी जाती है एजुकेशन के अंदर। National achievement survey and mid day meal जो है इनके तहत जो है ये सिस्टम काम करता है। टोटल 1000 पॉइंट्स रहते हैं और 70 पैरामीटर्स इसमें काउंट किए जाते हैं। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं पंजाब है, चंडीगढ़ है, तमिलनाडु है और केरल है। ठीक है, और इसके साथ में ही यहाँ पर कई नॉर्थ ईस्ट के स्टेट जो है वो भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है इनको आप लोग जरूर याद रखना। लद्दाख जो है वो सबसे लास्ट में है, उसका स्कोर काफी कम रहा था, 545 जो है वो लद्दाख का स्कोर रहा है। अब जो है ये क्या रिफ्लेक्ट करता है ये कि टोटल इसके अंदर 10 लेवल्स हैं इसके अंदर, ठीक है। तो लेवल 1 जो है वो इंडिकेट करता है top notch performance and a score between 951 and 1000 point. तो 951 तक उसको लेवल 1 के अंदर काउंट किया जाता है। फिर 901 से 950 के बीच में जो है वो लेवल 2 काउंट होता है और यहाँ पर ग्रेडिंग दी जाती है 1++, ठीक है। जैसे राजस्थान जैसे स्टेट हैं जिनका स्कोर है 859, उनको 1++ ग्रेडिंग दी गई है। तो यहाँ पर देखिए लेवल 3 भी है जिनको 1+ रेटिंग दी गई है 851 से लेकर 900 के बीच में। फिर ग्रेड 4 है। तो ये लेवल जो है ये आपको कई बार हेल्प करते हैं मेंस के अंदर, आंसर राइटिंग के अंदर। भारत में राष्ट्रीय स्तर पर बेरोजगारी दर में सर्वाधिक बेरोजगारी वाला राज्य कौन सा है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहां पर ये आप लोगों को समझना जरूरी है कि देखिए मई के अंदर हम लोग बात करें मई के अंदर, तो मई 2021 में पूरे भारत की जो बेरोजगारी दर थी वो 11.2% थी। लेकिन यदि हम लोग जून की बात करें तो जून के अंदर ये घटकर कितनी आ चुकी है, 10.8% पर आ चुकी है। ये हम लोग बात कर रहे हैं नेशनल लेवल पर, ठीक है। लेकिन सबसे ज़्यादा बेरोजगारी जो है वो देखी जा रही है कहाँ पर? हरियाणा के अंदर सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है, उसके बाद में फिर है तमिलनाडु के अंदर और फिर है राजस्थान के अंदर, ठीक है। सबसे कम जो है, मतलब सबसे कम वो है आसाम के अंदर 0.1% है। हरियाणा के अंदर कितनी है? हरियाणा के अंदर 29.1% है। इसके साथ में अभी तो हम लोग केवल स्टेट की बात कर रहे हैं, यूनियन टेरिटरी की बात नहीं कर रहे हैं। फिर यहां पर तमिलनाडु में है 28% और राजस्थान के अंदर कितनी है, 27.6% जो है वो राजस्थान के अंदर है। असम में सबसे कम अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, ठीक है। यहाँ पे देखिए यदि यूनियन टेरिटरी की बात करें तो यूनियन टेरिटरी के अंदर दिल्ली जो है वहां पर लगभग 45% लोग जो हैं वो अनएम्प्लॉयमेंट का शिकार हो गए हैं। हम लोग वहां पे कह सकते हैं कि हर 3 में से 1 व्यक्ति जो है वो अनएम्प्लॉयड है, ठीक है। तो आप लोग जरूर इसको याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट आंकड़े जो हैं ये मैंने आप लोग को बताए हैं। तो आप लोग यहाँ पे देखिए, Haryana has recorded the highest unemployment rate in the country as per the data release by the Centre for Monitoring Indian Economy for, ये फरवरी 2021 का ये डाटा था। लेकिन अब हम लोग क्यों चर्चा कर रहे हैं, रिसेंटली जो है वो इसके अंदर अब थोड़ी सी गिरावट दर्ज की गई है। आपको पता है कि जून के अंदर कई जो स्टेट्स हैं इन्होंने लॉकडाउन को हटा दिया है या फिर काफी हद तक कम कर दिया है, ठीक है। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। आरबीआई के जो पूर्व गवर्नर हैं, ठीक है, फॉर्मर जो गवर्नर है Raghuram Rajan, has been included in the economic advisory council to the Chief minister of which state, तो तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनकी एडवाइजरी काउंसिल के अंदर शामिल किया गया है। टोटल जो है वो 5 यहाँ पर क्या है एडवाइजरी कमेटी के अंदर मेंबर्स को शामिल किया है। तो रघुराम राजन जो हैं वो तो एक हिस्सा है इसके, इनके अलावा 4 और हैं। ठीक है, मैं बताता हूं आप लोगों को कौन कौन से हैं। एक तो आप लोग याद रखना प्रोफेसर एस्थर डुफ्ली, ठीक है, प्रोफेसर एस्थर डुफ्ली जो है एक ये है, इनको नोबेल प्राइज जो है वो भी मिल चुका है। ठीक है, इसके साथ में फिर है अरविंद सुब्रमण्यम, अरविंद सुब्रमण्यम जो है वो भी इसमें शामिल हैं। प्रोफेसर जा ट्रेन जो है, ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बेसिकली यहाँ पर ये देखने की बात है कि रघुराम राजन जो गवर्नर रह चुके हैं, ये जो है वो तमिलनाडु की इकोनॉमिक जो सलाहकार समिति है, एडवाइजरी कमेटी, उसमें शामिल किए गए हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस आर्टिकल के अंदर। ठीक है, आशीर्वाद योजना जो है किस राज्य सरकार से संबंधित है जिसमें माता पिता को खोलने वाले अनाथ बच्चों के लिए विशेष सहायता शुरू की गई, मतलब खोने वाले, ठीक है, यहाँ पर यह है खोने वाले। तो कोविड के अंदर जो भी बच्चे अनाथ हो चुके हैं, जिनके माता पिता का देहांत हुआ है, तो यहाँ पर ये जो योजना है वो उड़ीसा सरकार के द्वारा लॉन्च की गई है। बेसिकली इसे लॉन्च किया गया है 21 जून 2021 को, 21 जून 2021 को। लेकिन ये लॉन्च तो अभी की गई है, ठीक है, लेकिन लागू करने की इसे एक्ट की जो डेट है वो है 1 अप्रैल 2020 से ही, मतलब 1 अप्रैल 2020 से ही इसको लागू समझा जाएगा। लॉन्च जरूर अभी की है, क्योंकि 1 अप्रैल को क्या है, 1 अप्रैल को उड़ीसा अपना उत्कल दिवस मनाता है। उत्कल दिवस मतलब स्थापना दिवस जो है वो मनाता है कौन? उड़ीसा मनाता है। देखिए इसमें होगा क्या, ध्यान से सुनना। यहां पर हर बच्चे को 2500 रुपए जो है वो हर महीने दिए जाएंगे, 2500 रुपये हर महीने दिए जाएंगे सहायता के लिए, और 18 वर्ष होने तक वो राशि जो है वो उसको प्रदान की जाएगी, उसको प्रोवाइड की जाएगी। अब देखिए कि माता पिता यदि दोनों जो हैं उनकी मृत्यु हो चुकी है तो फिर 2500 रुपये दिए जाएंगे। यदि दोनों में से एक की मृत्यु हुई है तो फिर यहाँ पर 1500 रुपये प्रति माह जो है हर मंथ उसको दिए जाएंगे, उस बच्चे को दिए जाएंगे। ठीक है, अब देखिए रिसेंटली मैंने आप लोग को बताया था कि उड़ीसा के अंदर ट्रांसजेंडरों को पुलिस में भर्ती करने का निर्णय लिया गया था, ये आप लोग याद रखना। इसके साथ में ही आप लोगों ने एक ऑपरेशन सुना होगा, ऑपरेशन ओलिविया। तो ऑपरेशन ओलिविया जो है, जो कि ऑलिव रिडली टर्टल्स के लिए चलाया गया है, उड़ीसा के गहीर मठ बीच पर ये ऑलिव रिडली टर्टल पाए जाते हैं, इसके लिए ऑपरेशन ओलिविया चलाया गया था। यहाँ तक कि जो कोणार्क सूर्य मंदिर है, आप लोगों को पता होगा कि कोणार्क सूर्य मंदिर जो है वो स्थित है उड़ीसा के अंदर, और ये भारत का पहला सौर ऊर्जा से संचालित एक मंदिर है। कोविड वार जो वार मेमोरियल है इसकी स्थापना भी कहां पर की गई है? उड़ीसा के अंदर की गई है। भारत की पहली शतरंज यूनिवर्सिटी है, शतरंज यूनिवर्सिटी, उसकी स्थापना भी भुवनेश्वर उड़ीसा के अंदर की गई थी। चलिए यहां पर आप लोग जो है वो आर्टिकल देख सकते हैं। नेक्स्ट आइए आप लोग, मेकेदातु बांध परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो ये जो बांध परियोजना है ये कर्नाटक के अंदर स्थित है और कौन सी नदी पर? कावेरी नदी के ऊपर ये मेकेदातु बांध परियोजना स्थित है। अब यहां पर हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं? देखिए एनजीटी मतलब नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल जो है इसने इसको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दे दिया है, मतलब कोई भी जो है वो कानूनी कार्रवाई इस बांध के ऊपर नहीं की जाएगी क्योंकि इसमें सभी दस्तावेज जो है वो सही पाए गए हैं। इस बांध को लेकर यहाँ की जो स्थानीय निवासी हैं, लोकल जो रेजिडेंट हैं, वो क्या कर रहे थे, इसका विरोध कर रहे थे कि ये बांध बनने से कई गांव जो है वो डूब जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए एनजीटी की यदि हम लोग बात करें तो 5 मई 2010 को इसकी स्थापना की गई थी और वर्तमान के अंदर इसके जो हेड हैं वो कौन है? आदर्श कुमार गोयल। आदर्श कुमार गोयल जो हैं ये इसके वर्तमान के अंदर क्या हैं, वो हेड हैं। चलिए यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं आर्टिकल जो है वो आप लोग जरूर देखिएगा। कावेरी नदी के बारे में हम लोग देखें तो कर्नाटक से इसका जो है वो उद्गम होता है, फिर कर्नाटक से बहते हुए ये जाती है तमिलनाडु के अंदर और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये डेल्टा बना रही है। बेसिकली जो ईस्टर्न घाट्स की जो नदियां हैं, पूर्वी घाट की जो नदियां हैं, वो मैक्सिमम जो है वो डेल्टा का फॉर्मेशन करती है, क्योंकि यहाँ पर ढलान जो है वो काफ़ी कम रहता है, स्लोप काफ़ी कम होने के कारण, और इसके साथ में ही यहाँ पर सेडिमेंट जो है वो नदियाँ ज़्यादा बहाकर लेके आती हैं, इसलिए डेल्टा का फॉर्मेशन करती हैं। तो यहाँ पे मैटूर बांध जो है वो आप लोग देखिए, और इसके बाद में बिल्कुल यहाँ पर स्थित है कौन सा, यहाँ पर स्थित है मेकेदातु बांध जो है वो यहाँ पर स्थित है। भारत में पहली बार किस राष्ट्रीय राजमार्ग में सोलर पैनल का इस्तेमाल किया जाएगा? तो मुंबई से लेकर नागपुर के बीच में जो नेशनल हाईवे है वहां पर पहली बार सोलर पैनल का इस्तेमाल किया जाएगा। देखिए भारत के अंदर तो पहली बार हो रहा है। यहां पर आप लोग देख सकते हैं मुंबई से नागपुर यदि जाना है तो लगभग ये 700 किलोमीटर के अंदर ये जो है वो सोलर पैनल बिछाए जाएंगे। अब ये किसके द्वारा ये किया जा रहा है, यहाँ पे देखिए यदि हम लोग बात करें किसके द्वारा, तो GGGI, ये क्या है, ग्लोबल ग्रीन ग्रोथ इंस्टीट्यूट है। वापस से सुनिएगा, ये है ग्लोबल ग्रीन ग्रोथ इंस्टीट्यूट, ठीक है। कहां पर स्थित है? ये स्थित है साउथ कोरिया के अंदर। साउथ कोरिया की कैपिटल क्या है? सियोल है, और उसके द्वारा ही ये सोलर पैनल जो है वो रोड के दोनों तरफ बिछाए जाएंगे। इससे क्या होगा, इनका अनुमान है कि CO2 जो रिलीज हो रही है इसमें 10 टन की लगभग कमी आएगी। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये तो केवल एक इमेज है दूसरी कंट्री की, लेकिन इसमें तो डिवाइडर के ऊपर बिछाए गए हैं। इंडिया में क्या होगा कि जो रोड है उसके दोनों तरफ जो है, दोनों तरफ सोलर पैनल्स को यहाँ पर बिछाया जाएगा। इससे फायदा क्या होगा कि जितनी भी रोड लाइट्स आपको दिख रही हैं वो यहाँ पे काम में आएगी, और जितने भी कम्युनिकेशन जो यहाँ पे होता है उसके अंदर ये सारी इलेक्ट्रिसिटी है उसका यूज किया जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया ये। चलिए, विश्व में एफडीआई निवेश में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का जो है वो इसमें पांचवा स्थान है। देखिए, सबसे पहले आप लोग दो टर्म समझिए, एक तो है एफडीआई और एक है एफपीआई, दोनों को। तो एफडीआई होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और यह है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। जब भी कोई लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट किया जाता है किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर, मान लीजिए कोई कंपनी है, वहां पर उसके इंफ्रास्ट्रक्चर में काफी लॉन्ग टाइम तक यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया गया है, तो वो कहलाएगा एफडीआई के अंदर। और एफपीआई में होता क्या है, बेसिकली किसी कंपनी में निवेश ना करके काफ़ी कम यानी कि शॉर्ट टाइम के लिए वो शेयर के अंदर निवेश करते हैं, बॉन्ड्स के अंदर निवेश करते हैं। जब ऐसा इन्वेस्टमेंट होता है तो वो एफपीआई कहलाता है। और ये जहां पर इन्वेस्टमेंट किया जाता है उसको कहते हैं एफआईआई। ठीक है, एफआईआई जो है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट जो है वो इसको कहा जाता है। तो दोनों में फर्क जो है वो पहले आपको समझ में आना चाहिए। तो भारत की इसमें रैंक है कितनी, फिफ्थ इसमें रैंक है। इजाफा कितना हुआ है एफडीआई के अंदर, तो वो हुआ है 64 बिलियन डॉलर का जो है वो भारत के अंदर इजाफा हुआ है। भारत फिफ्थ रैंक पे है। तो आप लोग पूछेंगे कि फर्स्ट रैंक पे कौन है, तो फर्स्ट रैंक पे यूएसए है, सेकंड रैंक पे है फिर इसके अंदर चाइना, थर्ड रैंक पे जो है वो है इसके अंदर हांगकांग, और फोर्थ रैंक पर कौन है, वो है सिंगापुर। ठीक है, तो ये जो है वो आप लोग इसके अंदर याद रखना चारों को। और पांचवें स्थान पर कौन आ गया है, भारत इसमें पांचवें स्थान पर आ चुका है। ठीक है, अब देखिए कि एफडीआई में यदि 10% से कम इन्वेस्टमेंट हुआ है, तो एफडीआई के अंदर यदि 10% से कम यदि इन्वेस्टमेंट हुआ है तो उसको सीधे तौर पर एफपीआई के अंदर ही काउंट कर लिया जाता है। ठीक है, और यदि 10% से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हुआ है किसी कंपनी के अंदर तो फिर उसको एफडीआई के अंदर काउंट किया जाता है। ठीक है, यहां तक तो आपको समझ में आया। अब देखिए कि ये जो एफडीआई है और एफपीआई है, ये रिपोर्ट जो है वो किसके द्वारा जारी की गई कि सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हुआ है, तो वो कौन सी है, वो है UNT यानी कि अंकटाड जो है इसके द्वारा ये रिपोर्ट जो है वो रिलीज की गई है। मतलब United Nation Conference on Trade and Development, इसके द्वारा ये रिपोर्ट जो है वो रिलीज की गई है। इसकी स्थापना 30 दिसंबर 1964 को की गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, वो है जिनेवा के अंदर। ठीक है, ये आप लोग याद रखना। बेसिकली देखिए आप लोग मैं इसकी फुल फॉर्म वापस से रिपीट करता हूं, United Nations Conference on Trade and Development. तो ट्रेड यहाँ पे वर्ड आ रहा है तो आप लोगों को मन में ये आ रहा होगा कि सर WTO और अंकटाड के अंदर डिफरेंस क्या है। तो WTO का जो ऑब्जेक्ट है वो क्या है कि ट्रेड इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देना और जितने भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके अंदर ट्रेड को बढ़ावा देना। जबकि WTO क्या काम करता है, ट्रेड से रिलेटेड जितने भी लॉज हैं उनको मेंटेन रखता है इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, ठीक है। यहां पर आप लोगों को एक चीज और देखनी है कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, ठीक है, जैसे USA है, जापान है, तो जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनके अंदर FDI की जो मात्रा है वो काफ़ी कम हो गई थी। तो FDI जो है वो डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर यदि हम लोग बात करें 2019 के अंदर तो वो 750 बिलियन डॉलर था, जबकि 2020 के अंदर ये कितना हो गया, 312 बिलियन डॉलर। तो ये कम हो गया है यहाँ पर, ठीक है। यदि हम लोग डेवलपिंग नेशंस की बात करें तो डेवलपिंग नेशंस के अंदर जैसे हम लोग इंडिया की बात करें तो जैसे FDI आया है तो FDI 2019 के अंदर आया 663 बिलियन डॉलर, ठीक है, 663 बिलियन डॉलर। और वही FDI 2020 में बढ़कर कितना हो गया, 723 बिलियन डॉलर ये हो गया। तो यहां पर डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर FDI के अंदर इजाफा हुआ है, जबकि डेवलप्ड नेशन के अंदर काफी कमी इसके अंदर देखी गई है। चलिए, विश्व का सबसे बड़ा सांस्कृतिक केंद्र Indira Gandhi Centre for Indian Culture किस देश में स्थित है, जिसके नए निदेशक जो हैं वो बलवंत ठाकुर को बनाया गया है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में ऐसी चीजों का हम लोग अंदाजा भी जो है वो नहीं लगा सकते। तो मॉरिशस जो है यहाँ पर ये विश्व का सबसे बड़ा सांस्कृतिक केंद्र स्थित है। बेसिकली ये बलवंत ठाकुर जो हैं ये साउथ अफ्रीका के अंदर अभी तैनात थे। साउथ अफ्रीका के अंदर भी तो है हमारा एक कल्चरल सेंटर जिसका नाम है विवेकानंदा। विवेकानंदा कल्चरल सेंटर जो है वो स्थित है कहां पर, साउथ अफ्रीका के अंदर। वहां से इनको जो है वो मॉरिशस ट्रांसफर किया जा चुका है और इनको संस्कृति को बचाने के लिए पद्मश्री जो है वो भी राष्ट्रपति के द्वारा दिया जा चुका है। तो बलवंत ठाकुर का नाम आप लोग याद रखना। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने बंगाल चुनाव में हुई हिंसा की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया है? ये एक क्वेश्चन जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के द्वारा ये जो है पैनल इसको बनाया गया है और इसको हेड कौन कर रहे हैं, राजीव जैन जो है वो इसके हेड कर रहे हैं। और टोटल मेंबर कितने हैं इसमें, 6 मेंबर हैं। तो ये तो आपको पता ही होगा कि बंगाल जब इलेक्शन हुआ था तो लगभग 20 लोगों की यहाँ पर मृत्यु हुई थी। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि रिसेंटली जो है HL Dattu के बाद में, HL Dattu के बाद में किस व्यक्ति को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है? और इसके साथ में मुझे ये भी बताना कि नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के अंदर मेंबर जो है वो कितने होते हैं। ठीक है, तो एक तो हेड का नाम बताना और फिर बताना कितने मेंबर होते हैं। रंजना प्रकाश देसाई, मैंने कल भी बताया था कि जम्मू कश्मीर के लिए जो डिलिमिटेशन कमीशन है उसके लिए अध्यक्ष जो है वो रंजना प्रकाश देसाई हैं। जी रोहिणी समिति का काम है कि जो विवाह की उम्र है, मैरिज जो एज है, मतलब लड़कियों के लिए लड़कों के लिए वो कितनी डिसाइड होनी चाहिए, वो जी रोहिणी समिति के द्वारा इसको यहाँ पर क्या किया जाएगा, डिसाइड किया जाएगा। ठीक है, एम नागराजन बेसिकली ये तो एक केस था 2007 का जिसके अंदर ये डिसाइड किया गया था कि आरक्षण जो है, रिजर्वेशन, उसका आधार क्या होना चाहिए, वो सोशल होना चाहिए, एजुकेशनली होना चाहिए। ठीक है, तो ये जो है वो एम नागराजन केस के अंदर 2007 में डिसाइड किया गया था। चलिए, नासा के किस टेलीस्कोप ने अंतरिक्ष में काम करना बंद कर दिया है? तो हब्बल जो टेलीस्कोप है इसने अब काम करना बंद कर दिया है। देखिए, हब्बल जो टेलीस्कोप है इसको लॉन्च कब किया गया था? 24 अप्रैल 1990 को इसको लॉन्च किया गया था और ये कहा गया था कि ये जो है वो 2030 और 2040 तक ये काम करेगा। हब्बल टेलीस्कोप बेसिकली क्या है? हब्बल टेलीस्कोप का जो लेंस है, यहाँ पर आप लोग इस पिक्चर में देखिए कि यहाँ पर ये जो लेंस यहाँ पे लगा रहता है तो इसका डायमीटर लगभग 2.4 मीटर के आसपास में है। ठीक है, अब ये क्या करता है कि अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगाता है और अर्थ का चक्कर लगाने में ये कितना लेता है, 95 मिनट टाइम जो है ये एक अर्थ का जो है वो एक चक्कर लगाने में काम में ये लेता है। लेकिन अब क्या हुआ है कि इसके अंदर जो कंप्यूटर्स यूज किए गए हैं, टोटल 4 कंप्यूटर इसमें यूज किए गए हैं। 4 कंप्यूटर में से 2 कंप्यूटर जो हैं जो कि इमेज सेंड करने का काम करते हैं, वो कंप्यूटर इसमें खराब हो गए हैं। अब इमेज जो है वो इससे सेंड नहीं की जा रही है और अब जो है ये खराब हो चुका है। लेकिन इसका रिप्लेसमेंट भी है, वो है जेम्स वेब टेलीस्कोप। तो जेम्स वेब टेलीस्कोप जो है वो लगभग 2021 के अंदर इसको लॉन्च कर दिया जाएगा। तो हब्बल टेलीस्कोप का ये क्या है, रिप्लेसमेंट है और नासा के द्वारा इसको क्या किया जाएगा, लॉन्च किया जाएगा। इसका ड्यूरेशन कितना है, 5 से 10 साल का है। ठीक है, कौन से व्हीकल से लॉन्च किया जाएगा, वो है एरियन 5 ECA से इसको क्या किया जाएगा, लॉन्च किया जाएगा। जम्मू कश्मीर की पहली महिला एयरफोर्स पायलट कौन बनी है, तो वो कौन बनी है, माव्या सुदान जो हैं वो बनी है। जम्मू कश्मीर की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी, तो आप लोग याद रखना गीता मित्तल। गीता मित्तल जो हैं वो क्या थी, वुमेन जस्टिस हैं, कहाँ की पहली, जम्मू एंड कश्मीर की। ठीक है, और भी जो आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं ये भी वुमेन फाइटर पायलट रही हैं। ठीक है, अवनी चतुर्वेदी है, इसके साथ में भावना कांत है, मोहना सिंह है, ये सभी रही हैं। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने किस देश के विभिन्न हिस्सों में दिव्यांगता खेल केंद्र स्थापित किए हैं, तो वो कितने हैं, टोटल 5 केंद्र जो हैं वो यहाँ पर स्थापित किए जाएंगे। हाल ही में किस व्यक्ति को विश्व बैंक और IMF द्वारा गठित एक उच्च स्तरीय सलाहकार जो समूह है इसके अंदर मेंबर के तौर पर यहाँ पे इनको नॉमिनेट किया गया है, तो वो है मोंटेक सिंह आहलूवालिया जो हैं, इनको नॉमिनेट किया गया है। ये जो थे वो योजना आयोग के पहले उपाध्यक्ष थे, ठीक है, जो प्लानिंग कमीशन था उसके डेप्यूटी चेयरपर्सन थे, जबकि प्लानिंग कमीशन के हेड कौन होते हैं, वो तो होते हैं प्राइम मिनिस्टर। तो मोंटेक सिंह आहलूवालिया को क्या किया गया है, नॉमिनेट किया गया है। यहाँ पे देखिए CBDT की बात है तो central board of direct taxation जो है इसके द्वारा आधार कार्ड और पैन को लिंक करने की लास्ट डेट जो है वो 30 जून डिसाइड कर दी गई है। इसके बाद में ये सब जितने भी पैन कार्ड हैं वो क्या हो जाएंगे, वो सब यहाँ पर डीएक्टिवेटेड कर दिए जाएंगे। तो लास्ट डेट जो है वो 30 जून 2021 की निर्धारित की गई है। विश्व संगीत दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो जिस दिन योग दिवस आता है उस दिन ही क्या मनाया जाता है, विश्व संगीत दिवस मनाया जाता है। वर्ल्ड म्यूजिक डे जो है वो मनाया जाता है। ये आज आप लोगों के लिए Study Glows क्वेश्चन है कि हाल ही में किस मछली को IUCN के द्वारा लीस्ट कंसर्न लिस्ट के अंदर शामिल किया गया है। तो इसका आंसर जो है वो मुझे कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा, ठीक है। देखिए थोड़ा बहुत सेशन को कंप्लीट करने में समय तो लगता ही है। आप लोग कमेंट करते हैं कि सर आप बहुत ही लंबी क्लास लेते हैं। देखिए कोई चीज़ समझानी है फिर भी मैंने आज कोशिश की है कि मैंने थोड़ा सा सेशन को छोटा किया है, ठीक है। चलिए आपकी जो भी क्वेरीज हो वो आप लोग मुझे पूछ सकते हैं इंस्टा के ऊपर, बेझिझक पूछिए, ठीक है, जो भी आपको गाइडेंस लेना हो। इसके साथ में आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर ये क्विज जो है वो अवेलेबल होंगे। जो भी हम लोग क्वेश्चन करते हैं वो सारे क्वेश्चन आपको क्विज के रूप में यहाँ पर अवेलेबल होंगे, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। Study Glows आप लोग के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेके आता है। नॉलेज is power, ये हमारी टैगलाइन है, तो आप लोग सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.